हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ सर्दियों का स्पेशल मूली, गाजर, हरी मिर्च और अदरक का बहुत ही तीखा चटपटा सा achar, जिसे आप सालों साल तक स्टोर कर सकते हैं। बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, ना ही इसे धूप की ज़रूरत है और ना ही ज़्यादा तेल मसालों की। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की रेसिपी वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पे सबसे पहले मैंने एक बड़े साइज़ की मूली, दो गाजर, कुछ हरी मिर्च और थोड़ी सी अदरक ले ली है। तो यहाँ पे आपको मूली और गाजर दोनों बराबर लेना है, पर मेरे पास जो मूली थी ना वो काफ़ी बड़ी थी, इसीलिए मैंने वो एक ली है और गाजर जो है वो मैंने दो रखी हैं। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे सब्जियों को छील लेना है। तो गाजर को और मूली को साथ में ही अदरक जो ली है उसे तीनों को अच्छे से छील के और हम धो लेंगे। तो सर्दियों में ना इस तरह का achar सभी को बहुत अच्छा लगता है और ख़ास कर ये सर्दियों में ही बनाया जाता है, लंबे समय तक चलता है। अदरक भी इसमें हम डालते हैं खूब सारी, क्योंकि अदरक बहुत गर्म होती है, सर्दियों में हमें फ़ायदा भी करती है। तो यहाँ पे मैंने मूली, गाजर, मिर्च और अदरक सभी को लंबाई में कट कर लिया है। तो जैसे भी आप पीस करना चाहते हैं, छोटे या बड़े, उस हिसाब से इन्हें कट कर लीजिए। और काटने के बाद अब हम लेंगे एक यहाँ पे बड़े साइज़ का बर्तन और उसमें हम डाल देंगे मूली, गाजर और हरी मिर्च को। तो यहाँ पे ना हरी मिर्च मैंने थोड़ी सी कम रखी है, क्योंकि ये जो हरी मिर्च मेरे पास है ये बहुत ही ज़्यादा तीखी हैं, इसीलिए मैंने इनकी क्वांटिटी जो है थोड़ी सी कम रखी है। आप अपने हिसाब से घटा या बढ़ा सकते हैं। तो तीनों को एक बर्तन में डालने के बाद यहाँ पे हम डालेंगे एक चम्मच भर के नमक और थोड़ी सी हल्दी। अच्छे से इन्हें मिक्स करने के बाद इन्हें ढक के ना एक घंटे के लिए हम रेस्ट पे छोड़ देंगे, क्योंकि इन दोनों में से बहुत ही ज़्यादा पानी निकलता है, ये तो सभी को पता है। मूली और गाजर में से काफ़ी सारा पानी जो है रिलीज़ हो जाता है। तो इस तरह हम जब नमक डाल के रखेंगे तो इनका एक्स्ट्रा जो भी पानी होगा वो सब अभी निकल जाएगा। तो इन्हें रख देते हैं साइड में और चलते हैं आगे की तैयारी के लिए। तो यहाँ पे मैंने कुछ मसाले लिए हैं। तो मसालों में लिया है मैंने मेथी, जीरा, सौंफ, थोड़ी सी हींग और साबुत धनिया और राई, साथ में ही कलौंजी है। और उसी के साथ यहाँ पे हम लेंगे थोड़ी सी देगी मिर्च। तो देगी मिर्च का मैं बाद में यूज़ करूँगी, इसीलिए मैंने अभी इसके साथ वो ऐड नहीं की है। तो यहाँ पे अब हम इन जो मसाले हमने निकाले हैं ना, इन सभी को हमें ड्राई रोस्ट करना है। तो सारे मसालों को हम यहाँ पे डाल देंगे, सिर्फ हम जो कलौंजी है ना उसे नहीं डालेंगे, उसे हम सबसे लास्ट में ही ऐड करेंगे।
तो सारे मसालों को इसमें डाल दीजिए और डालने के बाद मीडियम टू लो फ्लेम पे इन्हें अच्छे से आपको रोस्ट करना है। बस इस बात का ध्यान रखना है आपको, मसाले जो है जलने नहीं चाहिए, इसीलिए गैस की जो फ्लेम है वो आप मीडियम टू लो रखें और कंटिन्यू से चलाते हुए अच्छे से भून लें। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लास्ट में मैंने इसमें राई भी ऐड कर दी है और सभी को अच्छी सी खुशबू आने तक हम भून लेंगे। तो अगर आपके पास ना राई ना हो तो आप यहाँ पे पीली सरसों का भी यूज़ कर सकते हैं, पर मेरे पास पीली सरसों नहीं थी इसलिए मैंने यहाँ पे राई ऐड कर दी है इसमें। और इसमें ना एक बहुत ही अच्छी सी खुशबू आने लगी है। तो बस गैस की फ्लेम को अब मैं बंद कर दूँगी और उसके बाद जब ये थोड़ा सा ना ठंडा हो जाएगा उसके बाद मिक्सी के जार में डाल के इन्हें हम दरदरा पीस के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे इनका बिल्कुल फाइन पाउडर नहीं बनाना है, इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। बस पल्स मोड पे हमें इन्हें बना के तैयार कर लेना है। तो दोस्तों आप सभी से मेरी एक प्यारी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको आज की ये रेसिपी वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ नीचे एक लाइक का बटन दिया हुआ है, उसे ज़रूर प्रेस करें। आपके वीडियो को लाइक करने से मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है आगे के लिए और वीडियोस बनाने के लिए। साथ में मुझे बहुत खुशी भी होती है कि आप लोग मुझे सपोर्ट कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे इसे मैंने दरदरा पीस के तैयार कर लिया है और अब चलते हैं हम आगे की तरफ। तो यहाँ पे जो हमने पैन में मसाले भूने थे बस उसी पैन को मैंने दोबारा से रख लिया है और जैसे ही गर्म हो जाएगा तो इसमें हम डालेंगे कुकिंग ऑयल। तो आपको ये achar बनाने के लिए यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल ही लेना है, आप यहाँ पे रिफाइंड ऑयल वगैरह यूज़ ना करें क्योंकि सरसों के तेल में जो achar वगैरह बनाते हैं हम तो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है। तो हमने जो मसाला बना के तैयार किया था इसमें हम अब लास्ट में डाल देंगे कलौंजी और साथ में ही यहाँ पे हम डालेंगे कुछ और मसाले भी। तो मसालों में यहाँ पे मैं डालूँगी थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च, जिससे कि achar का ना कलर बहुत अच्छा आएगा। और उसी के साथ हम यहाँ पे डाल देंगे थोड़ी सी हल्दी और हल्दी डालने के बाद अच्छे से इन्हें कर देंगे मिक्स। और साइड में हम थोड़ी सी हींग भी निकाल के रखेंगे, पर हींग इसमें ऐड नहीं करेंगे, हींग को हम तेल में डालेंगे। तो यहाँ पे सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लें और मिक्स करने के बाद अब हम चेक कर लेते हैं मूली, गाजर और हरी मिर्च को, जिनमें हमने नमक और हल्दी लगा के रखे थे, उन्हें रखे हुए काफ़ी टाइम हो गया है और अब एक बार इन्हें चेक कर लेते हैं। तो इसमें आप देख सकते हैं कि कितना सारा पानी निकल गया है। तो अब क्या करेंगे, एक छलनी लेंगे और इनका सारा पानी हम निकाल देंगे। छलनी में ये ऊपर आ जाएंगे और जो सारा पानी है उसे हम निकाल के अलग कर देंगे, क्योंकि अगर हम इस तरह ये प्रोसेस नहीं करते तो achar बनने के बाद ना उसमें बहुत सारा पानी निकल जाता है, तो achar खाने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। इसीलिए आप पहले ही इनका एक्स्ट्रा जो पानी होता है इस तरह निकाल के हटा दीजिए, जिससे achar बनने के बाद उसमें बिल्कुल भी पानी नहीं रहेगा, एकदम ड्राई सा हमारा बहुत अच्छा सा achar बन के तैयार होता है और बहुत लंबे समय तक हम इसे यूज़ भी कर सकते हैं।
तो देखिए इस तरह पानी निकालने के बाद एक कपड़े पे मैंने इन्हें डाल दिया है और हल्के हल्के इसी कपड़े से इन्हें मैं पोंछ लूँगी। तो बस इस तरह हल्के हाथों से आप पोंछ लीजिए, जिससे इनका थोड़ा बहुत पानी होगा वो भी हट जाएगा। तो अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पे मैंने उसी पैन को वापस रख लिया है और यहाँ पे हमें तेल को करना है तेज़ गरम। जब तक कि इसमें से धुआँ ना आने लगे तब तक हमें इसे अच्छे से गर्म करना है। और जैसे ही ये गर्म हो जाएगा तो इसमें हम डालेंगे लगभग आधा चम्मच भर के हींग। और हींग डालने के बाद हम सारी सब्जी जो हैं हमारी, मतलब मूली और गाजर और मिर्च सभी को इसमें डाल देंगे। साथ में ही जो हमने अदरक कट करके रखी थी ना साइड में, तो वो भी हम इसी में ऐड कर देंगे और अच्छे से सभी को मिक्स कर लेंगे यहाँ पे। तो पहले आप यहाँ पे तेल के साथ अच्छे से मिक्स कर लीजिए और उसके बाद हमने जो मसाला तैयार किया है सूखा वाला, धीरे धीरे करके आप वो डालते जाएं और इन्हें मिलाते जाएं। वैसे इस achar को बनाना ना बहुत ज़्यादा आसान है, पर जो achar है सभी का बनाने का तरीका अलग-अलग होता है। मैं दूसरी तरह से बनाती हूँ, शायद आप लोग किसी और तरह से बनाते हों। तो अगर आपको मेरा ये तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ एक बार कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। और आप achar बनाते समय किन-किन चीज़ों का और यूज़ करते हैं वो भी मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं, क्योंकि मुझे आप लोगों के कमेंट पढ़ना बहुत अच्छा लगता है। तो साथ में ही मैंने यहाँ पे थोड़ा सा सफ़ेद नमक और डाल दिया है और नमक डालने के बाद अच्छे से अब इन्हें हम मिक्स कर देंगे और एक दो मिनट के लिए इन्हें कुक करेंगे। उसके बाद हम जो गैस की फ्लेम है उसे बंद कर देंगे। तो यहाँ पे आप अच्छे से इन्हें मिक्स कर लें। जो मसाला हमने ऊपर से डाला था ना सूखा वाला, चारों तरफ से सभी पे अच्छे से कोट हो जाना चाहिए। तो यहाँ पे मैं आपको पास से दिखा रही हूँ और आप देख सकते हैं कि हमारा जो achar है ऑलमोस्ट बनके बिल्कुल तैयार है। चारों तरफ अच्छे से मसाले की कोटिंग भी हो गई है और इसमें बहुत ज़्यादा तेल भी नहीं है और बहुत ज़्यादा ड्राई भी नहीं है, जैसा होना चाहिए बिल्कुल परफेक्ट है। तो बस ये हल्का सा अभी गर्म है और जब ये पूरी तरह से ठंडा हो जाएगा ना, उसके बाद हम इसे डब्बे में स्टोर कर लेंगे। तो इस achar में आपको धूप वगैरह लगाने की भी बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, ये ऐसे ही सालों साल चल जाएगा, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। और जब ये achar पूरी तरह से बन जाए तो उसके बाद आप इसमें दो चम्मच विनेगर ज़रूर ऐड कर दें। वो मेरी क्लिप जो है थोड़ी सी इसमें शूट होना रह गई थी, इसीलिए मैं आपको बता रही हूँ। मैंने भी बाद में दो चम्मच इसमें विनेगर ऐड कर दिया था। तो अब achar पूरी तरह से ठंडा हो गया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है एक छोटा सा कोयले का टुकड़ा और इस तरह से उसे गैस पे रख के बहुत अच्छे से हमें जलाना है। तो achar में हम ना एक स्मोक देने वाले हैं, इससे जो achar है वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन जाएगा और सालों साल बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। तो इस तरह आप एक बार achar बना के स्टोर करें, I am sure आपको ये बहुत अच्छा लगेगा। इसकी सेल्फ लाइफ भी बढ़ जाती है और खाने में इसका टेस्ट भी बहुत बढ़ जाता है। तो यहाँ पे अच्छे से मैंने इसे जला लिया है कोयले के टुकड़े को।
और जो achar बनाया था ना मैंने शाम के टाइम बनाया था, रात के टाइम, तो इसी तरह मैंने उसे छोड़ दिया था ठंडा होने के लिए और अगले दिन सुबह में डब्बे में इसे भर के रख लूँगी। तो ये अगले दिन का शूट है। तो यहाँ पे जो कोयला है वो बहुत अच्छे से जल चुका है। अब उठा के इसे हम एक प्लेट में रख लेंगे और प्लेट में रखने के बाद इस पर हम डालेंगे थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल और थोड़ी सी हींग। और उसके बाद जिस भी कंटेनर में आपको करना है वो कंटेनर आप इसके ऊपर उल्टा कर दीजिए। बस आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, जिस भी कंटेनर में आप करें ना वो बिल्कुल सूखा होना चाहिए, उसमें पानी वगैरह बिल्कुल ना होना चाहिए। और जब भी कभी आप achar निकालें तो सूखी चम्मच का ही यूज़ करें, चम्मच पे पानी वगैरह कुछ ना हो तो आपका achar जो है सालों साल चलेगा, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। और जिस तरह मैं आपको दिखा रही हूँ इस तरह आप डब्बे को इसके ऊपर उल्टा करके रख दीजिए तो सारा जो धुआँ है वो डब्बे में अच्छे से समा जाएगा। और बस थोड़ी सी देर के लिए आप डब्बे को इस तरह टाइट बंद करके रख दें, जिससे कि सारा धुआँ अच्छे से इसी में एब्जॉर्ब हो जाए। और उसके बाद डब्बा खोल के सारे achar को आप डब्बे में भर दीजिए और बस ढक्कन लगा के टाइटली इसे रख दीजिए और हमारा बहुत ही टेस्टी सा चटपटा सा achar बन के तैयार है। तो इस gajar, muli, हरी मिर्च और अदरक के achar को आप पूरी, पराठा, दाल, सब्जी किसी के भी साथ खाइए, सभी के साथ ये सुपर टेस्टी लगता है। और आप इस achar को सफ़र में भी एंजॉय कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सारे achar को मैंने डब्बे में स्टोर कर लिया है। तो दोस्तों, अगर आपको आज की ये achar की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इसे अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर करें। साथ ही मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है। तो मैं मिलती हूँ आपसे एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.